दोस्तों हम लोग indo islamic culture बहुत अच्छे से तैयारी कर रहे हैं। तो तैयारी करने में मैंने आपको बताया है कि पेन और पेपर उठाइए और मेरे साथ शुरू हो जाइए 10 मिनट के लिए, सिर्फ 10 मिनट के लिए। आपके जीवन का 10 मिनट 10 क्वेश्चंस अगर आपका सही हो जाता है तो कंपटीशन में बहुत ऊंचाई लेके जाएगा, क्योंकि एक एक नंबर से बच्चे छट जाते हैं और बच्चे सेलेक्ट भी हो जाते हैं। तो एक एक नंबर आपके लिए बहुत फायदेमंद है, बहुत मायने रखता है। तो दोस्तों चलिए पहला क्वेश्चन करते हैं और जो नोट्स की चीजें होगा मैं आपको बताऊंगा। लिखा है कि the first verses revealed to the prophet Muhammad are incorporated in the सूरा। पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद पे जो पहली आयत नाजिल हुई थी वो किस सूरा में है? तो अल अलक में है। अल अलक को इकरा बिस्मिका बोलते हैं। इकरा शुरू में, इकरा मतलब पढ़ना, टू रीड। तो अल अलक के बारे में नोट्स बनाइए, थोड़ा सा दो लाइन याद कर लीजिए, याद कर लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा। अल अलक के बारे में गूगल क्रोम पे या यूट्यूब पे लिखिए, थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा, उसका आप लोग अपने पेपर पे नोट्स बना लीजिएगा। चलिए अब 42 नंबर क्वेश्चंस करते हैं, यानी दूसरा क्वेश्चंस इस वीडियो का। Third pillar of the Islam कौन से? पहला पिलर, दूसरा, तीसरा, तो इस तरह पिलर आपको याद रखनी है कि पांच पिलर क्या है इस्लाम का। तो 42 का जो आंसर है वो सी है, हज। तीसरा पिलर क्या है? हज। ठीक है, आप लोग इसके नोट्स बनाइएगा कि इस्लाम में पिलर मतलब क्या मतलब मायने रखता है। और ये जो पिलर है इसमें भी टर्म्स कंडीशंस है कि भाई हज वही जा सकता है जिसके पास सफिशिएंट पैसा हो, नमाज वही पढ़ सकता है जिसका तबीयत सही हो। तो हर काम करना ज़रूरी है, लेकिन उसमें भी कंडीशंस है। अगर आपको ये चीज़ है, पैसा है, तभी आप ज़कात दीजिए। ऐसा नहीं कि आपके पास पैसा ही नहीं है और आप ज़कात देने के लिए फ़र्ज़ आपके ऊपर नहीं है। आप सेहतमंद ही नहीं है तो नमाज भी आपके ऊपर फ़र्ज़ नहीं है। तो हर चीज़ इस्लाम में है, लेकिन इसमें टर्म्स एंड कंडीशंस भी है कि आप नहीं भी कर सकते हैं, कर भी सकते हैं और नहीं भी कर सकते हैं। नहीं कर सकते हैं कब और कर कब सकते हैं, ये टर्म्स एंड कंडीशंस है। तो आपको इस क्वेश्चन से ये सीख मिली है कि आपको इस्लाम के पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा पिलर याद करना है पांचवा तक। ठीक है, अब 43 नंबर क्वेश्चन देखते हैं। In the courtyard of the medieval mosque stands a famous iron pillar which bears a Sanskrit inscription in Gupta script. The name of the mosque is. मध्ययुगीन मस्जिद के आंगन में लोहे का स्तंभ खड़ा है जिस पर गुप्ता लिपि में संस्कृत में लिखा हुआ है। इस मस्जिद का नाम क्या है? तो 43 का आंसर है बी, कुवतुल इस्लाम मॉस्क। ठीक है, कुवतुल इस्लाम मॉस्क बड़ा फेमस है, इस पे कितने क्वेश्चंस आए हैं। मेहरौली में आपका कुतुब मीनार के कैंपस में है कुवतुल इस्लाम मॉस्क। ठीक है, इसके बारे में तो आपको हमेशा अल्टरनेट ईयर्स में क्वेश्चंस आते ही आते हैं।
तो मध्य युग मस्जिद के आंगन में जो लोहे का स्तंभ खड़ा है जिस पे गुप्ता लिपि में संस्कृत में लिखा हुआ है, इस मस्जिद का नाम है कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद। इसके बारे में ज़रूर आप नोट्स बनाइएगा। अब हम लोग बढ़ते हैं 44 नंबर पे, यानी इस वीडियो का चौथा क्वेश्चन। तो इस वीडियो का चौथा क्वेश्चन ये कह रहा है कि from the chronological point of view which of the following is the first major compilation of Hadith. क्रमबद्ध दृष्टि से नीचे लिखी हदीस की पहली मुख्य संकलित पुस्तक कौन सी है? तो 44 का जो आंसर है वो है बी, मुअत्ता इमाम, मुअत्ता इमाम मलिक। 44 का क्या आंसर है? मुअत्ता इमाम मलिक। मतलब ये कह रहा है कि क्रमबद्ध में, मतलब एक श्रेणी में क्रोनोलॉजी, क्रोनोलॉजिकल में नीचे लिखी हुई हदीस की पहली मुख्य संकलित पुस्तक कौन सी है? In the view of the following is a major compilation of Hadith. हदीस का मेजर कंपाइलेशन ऑफ हदीस कौन सी है संकलित? तो मुअत्ता इमाम मलिक, ठीक है, मुअत्ता इमाम मलिक के बारे में नोट्स बनाइएगा। साही बुखारी, साही मुस्लिम, सुन्ना अबू दाऊद, इन चारों लोगों के बारे में थोड़ा सा आइडिया रखिएगा, दो तीन लाइन के बारे में इनके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। 44 का जो जितने भी ऑप्शंस है, अभी 44 का आंसर तो बी आया है, लेकिन आपको सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं रहना है, आपको ए के बारे में भी पढ़ना है, सी के बारे में भी और डी के बारे में भी, कि ये लोग कौन थे, क्या काम था इनका, इनका हिस्ट्री में क्या नाम है और किस चीज़ों में इन्होंने कंट्रीब्यूट किया है। तो ठीक है, 44 का आंसर बी। अब हम बढ़ते हैं आगे, राइट। 45 नंबर क्या रहा है, the prime minister of the provisional Indian government in exile was, ठीक है, निर्वासित अस्थायी भारतीय राज्य के प्रधानमंत्री थे। अब देखिए कौन थे, मौलाना उबैदुल्लाह सिंधी। 45 का आंसर जो है ए है, मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली, मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली, ठीक है। तो 45 का आंसर है ए, 45 का आंसर ए है। अब मौलाना बरकतुल्लाह भोपाली के बारे में दो लाइन गूगल क्रोम पे सर्च करके आप हिंदी में भी प्राप्त कर सकते हैं और इंग्लिश में भी फाइंड आउट कर सकते हैं। तो 45 का आंसर 45 का ए है। ये 2020 का हम लोग क्वेश्चंस कर रहे हैं जो पिछले साल आया हुआ है। 46 नंबर देखिए, हजतुल्लाह अल बालिगा is written by, Hujjatullah अल बालिगा का लेखक कौन है? तो 46 का जो आंसर है वो है बी, यानी शाह वलीउल्लाह। तो शाह वलीउल्लाह के बारे में थोड़ा सा नोट्स एक दो लाइन बनाइएगा कि शाह वलीउल्लाह कौन थे, और शेख अहमद सरहिंदी के बारे में और मौलाना शिबली के बारे में, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद के बारे में आप लोग तो पढ़े ही होंगे ही, और थोड़ा पढ़ लीजिएगा, नोट्स बना लीजिएगा, क्योंकि ये जो चार नाम है इस नाम पे अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में indo islamic culture में क्वेश्चंस आता ही आता है, ठीक है।
अब हम लोग बढ़ते हैं सैंतालीस नंबर क्वेश्चंस पे। सैंतालीस नंबर क्या आ रहा है, the freedom fighter associated with the Kakori conspiracy. Aamir Khan की एक मूवी है जिसका नाम है रंग दे बसंती, उसमें बोलता है काकोरी कांड में करेंगे और काकोरी कबाब खाते खाते। तो काकोरी कांड में किस स्वतंत्रता सेनानी का योगदान है? तो सैंतालीस का जो आंसर है ए, अशफाकुल्ला खान साहब का। किसका? अशफाकुल्ला खान साहब के। तो अशफाकुल्ला खान साहब के बारे में थोड़ा सा पढ़िएगा, एक दो लाइन नोट्स बना लीजिएगा, ये हमेशा काम। अशफाकुल्ला खान साहब का काकोरी कांड में बहुत बड़ा योगदान रहा है, ठीक है, अशफाकुल्ला खान साहब के। Freedom fighter associated with the Kakori conspiracy was Ashfaqulla Khan साहब। 47 का A is the correct answer. अब हम लोग बढ़ते हैं, 44 तो हो गया, 47 तो हो गया, अब 48 की तरफ बढ़ते हैं। तो 48 में कह रहा है कि the Surat that contains two Bismillah is, वो सूरत जिसमें दो बिस्मिल्लाह है। तो 48 का जो आंसर है वो है ए, नामल, नमल, ठीक है, सूरह नमल में दो बिस्मिल्लाह है। तो आपको बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जो रेयर क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं, तो थोड़ा सा सूरह नमल के बारे में पढ़िएगा, ये क्वेश्चंस हो सकता है रिपीट भी हो जाए। बहुत सारे क्वेश्चंस एक दूसरे से लिंक होते हैं जो मैंने आपको बता दिया है, थोड़ा आइडिया भी देता हूँ किस टाइप के क्वेश्चंस आ सकते हैं, और आंसर तो मैं बता ही रहा हूँ कि 48 का जो आंसर है वो ए है। 49 का देखिए आप दो क्वेश्चंस रह रहे हैं, उसके बाद आपका indo islamic culture का जितने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर है 2006 से लेके अभी तक पूरा मैंने क्लियर करवा दिया। In which Anglo Mysore war did Tipu Sultan participate after the death of his father Hyder Ali? Tipu Sultan ने किस एंग्लो मैसूर युद्ध में अपने पिता हैदर अली के मरणोपरांत भाग लिया था? ठीक है, फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ। तो 49 का आंसर है बी, दूसरा में। अब टीपू सुल्तान के बारे में बहुत सारे क्वेश्चंस अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में आते हैं, तो टीपू सुल्तान साहब के बारे में थोड़ा सा ज्ञान रखना बहुत ज़रूरी है। मैसूर के बारे में, टीपू सुल्तान साहब के बारे में बहुत ही क्वेश्चंस आते हैं। अल्टरनेट ईयर्स में या 2-3 साल में एक बार क्वेश्चंस पूछ ही लिए जा-, लिए जाते हैं। तो टीपू सुल्तान साहब के बारे में ज़रूर आप पढ़िएगा, नोट्स बना लीजिएगा। अब बढ़ते हैं लास्ट क्वेश्चंस। लास्ट क्वेश्चन देखिए, 10 क्वेश्चंस हम 10 मिनट में पूरा कर देते हैं। Which city was named Daulatabad by Tughlaq Sultanate? Tughlaq सल्तनत के किस शहर का नाम बदलकर दौलताबाद रखा था? पांचवा का जो, अ, पचासवां का जो आंसर है वो है बी, देवगिरी। देवगिरी का नाम को चेंज करके तुगलक ने इसको लिखा था दौलताबाद, यानी वहाँ पे दौलत ही है। बाद मतलब होता है घर, जैसे गाजियाबाद तो गाजीउद्दीन साहब का घर, इलाहाबाद मतलब अल्लाह के बाद, तो अल्लाह के बाद मतलब अल्लाह का घर। इलाहाबाद को पावन नगरी माना जाता है, वहाँ पे संगम है गंगा यमुना का, और वहीं पे आपको है, आप, अ, गंगा जमुना सरस्वती जो कहलाती हैं वहाँ पे आगे बढ़ेंगे तो वहाँ पे संगम के और आगे थोड़ा सा तीर्थ स्थल है। अब वहाँ पे पूर्वजों लोग उसको बहुत शुभ मानते थे, तो आज भी ज़माने में इलाहाबाद को बहुत शुभ नगरी माना जाता है, बनारस भी शुभ नगरी माना जाता है। तो इलाहाबाद, गाज़ियाबाद, अहमदाबाद, ये बाद वो बाद, जितने भी बाद है, बाद मतलब घर, ठीक है, दौलताबाद माने दौलत का बाद। तो देवनागरी का नाम चेंज करके देवगिरी का नाम, सॉरी देवगिरी का नाम चेंज करके दौलताबाद रखा था किसने? तुगलक सुल्तान ने, ठीक है। तो ये जो 10 क्वेश्चन है इसका नोट्स बनाइएगा, आने वाले समय में आपको जीके करवाऊंगा और जितने भी और भी क्वेश्चंस अगर आपने नहीं देखा है तो ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही यूज़फुल वीडियो लाता हूं जो कि आपके हित के लिए हो, आपके परिवार के हित के लिए, देश के हित के लिए। तो जिसको ज़रूरतमंद इंसान है उसको इसको आप फेसबुक व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर सकते हैं। और आने वाले समय में आपको जीके भी पूरा 10 साल से ऊपर के ही क्वेश्चंस करवाने वाला हूं, तो धीरे धीरे सारे क्वेश्चंस आपके क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। 10 मिनट हो गया है, अब मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक you take good care of yourself, अच्छे से तैयारी कीजिए, अपना नाम, फैमिली का नाम, देश का नाम, कम्युनिटी का नाम, हर नाम रोशन कीजिए, ठीक है। तब तक you take good care of yourself. जय हिंद, जय AMU।